तो आज हम लोग यूज डिसकस करेंगे कलेंडर टॉपिक को कलेंडर टॉपिक जनरल कमपेटिशन के लिए बहुत ही महत्यपूर्ण है चेक्षा है यह है कलेंडर इसे हर एक कमपेटिशन एक्जाम में कमसे कम दो कोश्चन आते हैं तो कलेंडर टॉपिक में ट्रिक यूज करेंगे इसमें यूज करेंगे सबसे पहले हम मंत का जो है मंत का कोड याज करेंगे मंत के कोड के लिए होता है जैसे जनवरी है फरवरी मार्च अप्रेल मैं जून जुलाई अगस्त सितंबर अप्टूबर नौमबर दिसंबर इसका कोड डालेंगे जीरो तीन तीन छे एक चार छे दो पांच और जीरो तीन तीन पांच ये पूरे हुए एक दो तीन चार पांच 6 7 8 9 10 11 12 12 महिने होते हैं 12 कोड है यह जनवरी का कोड है यह फरवरी का मार्च का ऐसे ही आगे दिसंबर का कोड तीन है अब इसको याद भी रखना है तो याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है इसको तीन तीन भाग में बांट देते हैं अब हुआ कि पहला जीरो तैंटीस दोसरा चार चेसो चौदर दीसरा चेसो पचीस और चौथा जीरो तैंटीस अब इसे याद भी रखना है तो इस दोनों को याद रखेंगे यह पैंटीस होगा तैंटीस नहीं पैंटीस ठीक है यह पहले वाला भाग है जीरो तैंटीस और लास्ट वाला जीरो पैंटीस दोनों के बीच में दो कांतर है सिर्फ और सेकेंड पार्ट है छेसो चौदर और थर्ड पार्ट छेसो पचीस दोनों के बीच में एक ग्यारा क इसे याद करेंगे अंगली यह हमारा जो तीन अंगली है इससे मान सकते हैं जनवरी पोर पे लास्ट वाले पे जनवरी फवरी मार्च अप्रील मैं जून जुलाई अगस सेप्टमबर अक्टूबर नॉमबर दिसंबर इस तरह इस पर बिठा देंगे जीरो तीन तीन छे एक चार छे दो पांच जीरो तीन पांच इस तरह से याद रखेंगे इसको आप अगर रोजाना दो तीन वार याद करेंगे न तो तिन चार दिन के बाद याद करने के जोत नहीं परेंगे अब दूसरा सदी का कूट डालेंगे सदी का कूट सदी होता है जैसे चार में डालेंगे फिर आजाएगा दूवजार एकीस सो इस सो बाएस सो तैस सो इसी तरह चोबीस सो पचीस सो आगे आगे बढ़ते जाएगा इसका कूट डालेंगे पहले छे फिर चार तो और जीरो ये दो-दो के घटते करम में है इसको भी यां उंगली पे याद कर सकते हैं चार है न बढ़ते करम में तो सुल्ल, सद्र, अठार, उनीस फिर आ जाएंगे बीस, एकीस, बैस, तेस ये सदी का कोड चार उंगली यों पे हो जो हमारा रिजल्ट आएगा उस पे दीन जैसे है सोम बार को वन मानेंगे एक अगर हमारा रिजल्ट आया तो सोम बार मंगल बार को दो बुध बार को तीन इसी तरह ब्रेस्पती बार को चार डालेंगे सुक्र बार का कोड पांच होगा सनिवार का कोड छे और रविवार का साथ यह हो गया अब क्या करना है कि जैसे कोई भी दिनांक का निकालना है जैसे निकालना है हमें चार नौवंबर 1997 का अब हमें निकालना है चार नौवंबर 1997 यह डेट किस दिन को था अब इसका दिन हमें निकालना है तो हमें करना क्या है है चार नौवंबर इसमें हमारे पास है यह महिना का कोड अलब मन्त का था कर तो महिना मंबर इसका और सदी का इसका कोड है सिर्फ हमारे पास चलिये बनाते हैं चार का चार आ गया टेक है, नॉम्बर का code होता है, अंगली से हम दिखाते हैं, नॉम्बर का code, तो पहला सुरू होता है, जन्वरी से, 0, 3, 3, 6, 1, 4, 6, 2, 5, 0, 3, 5, तो यहां पे आया हमारा 3, नॉम्बर का code हो गया, 3, अब 19 में सतावदी है, सतावदी 19 है, 19 सतावदी आप यहां देख सकते हैं, 16, 17, 18, 19, 19 सतावदी में 0 है, उंगली पे कैसे होगा, तो इसको माने थे 16, 17, 17, 18, 19, 2, 6, 4, 2, 0, 0 आगे, इसको 0 लिखे, फिर लिखेंगे, पियर, 97, अब क्या करना है, यहां पे ध्यान देनी वादिवात है, इस 97 को हमें लिप यर निकालना है, तो इसमें 4 से भाग देना ह 4 से भाग देके, और सिर्फ, 4 से भाग देके, सिर्फ भाग फल को यहां लिखना है, सेस फल को छोड़ देना है, जो भी सेस फल आए, अब इसमें हम भाग देते हैं, 4 से, तो देखिए क्या आता है, 4 दोनी, 8, और 4 चोगे, 16, सेस फल वज़ता है, एक, लेकिन हम सेस फल को नहीं जो रहे है, इस 24 को हम यहां लिखेंगे, और इसे मैं अभी, इस दोनों को मैं मिटा देता हूं, कन्फ्यूज नहीं होने के लिए, अब चलिए, अब इस सारे के सारे को जोड़ देंगे, इतने भी हैं, 4, 3, 7, 7, 7, 7, 14, 4, 18, 9, 1, 10, 2, 12, यह आए, इसमें जो भी योग हो पूरा का, उसमें साथ से भाग देंगे, इसमें चार से भाग दिये थे, यहां पे कन्फ्यूज नहीं होना है, इसमें अब साथ से भाग देंगे, साथ से भाग देंगे, तो साथ, ठीक है, चलिए मैं भाग करके दिखाता हूं, यहां पे दिखाता ह ठीक है, 128 में 7 से भाग देना है, 7 का 7, 5 बचा 8, 8 सते 6, 2, ये बचा सेस्फल हमारा 2, ये 2, जो सेस्फल है न 2, इस भाग फल को नहीं देखना है, इस सेस्फल को, ये 2, इसको दीन के कोड में देखना है, इस 2 का दीन कोड है, ये मंगलवा, ये हुआ इसका आंस, आप चाहे तो किसी भी मुवाइल से, या फिर कोई भी कलेंडर से, इसको मिला सकते हैं, इसका आंसर, दो ही आएगा, अब एक और आपको बताते हैं, जो कि लिप यर में हो, कोई भी डेट, कोई भी डेट बताओ, जो भी लिप यर में हो, जैसे 2000 सुला का देखते हैं, अगर जब लिप यर हो, और जनवरी फैवरी में हो, तो उसमें एक मैनस किया जाता है, मैनस हमेशा कर देंगे, अगर दिनांख जो है, जनवरी एवं फैवरी में हो, तथा फर्स लिप यर हो, तो दीन में से, दीन का जो रिजल्ट आएगा, जो रिजल्ट आएगा, तो रिजल्ट में से, मैनस एक करेंगे, ठीक है, तो दो फर्वरी, अब इसको क्या करना है, दो तो दिनांख हुआ, इसका दो ही लिखेंगे, अब निकालना है, फैवरी का कोड और सदी का, फैवरी का कोड हो गया, इस पर गिंती करते हैं, जीरो, तीन, तीन, तीन आया, सतावधी है, बीश मी सतावधी, अब यहां पर देखना है, सुलना, सत्रह, ठाटारा, उनीस, बीश मी सतावधी में फिर छे आ रहा है, तो छे डालेंगे, औरर दो हजार सुलना है, इसको क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं, लिखीर निकालने के लिए, भाग फल आता ह चार इस चार को यहां लिखेंगे इसको फिर से मिताएंगे ठीक है अब सेवन कटर एक विधी होती है जो कि आप असानी से काट दें या फिर सबको जोर के फिर साथ से भाग देना है ठीक अराम से आप सबको जोर देते हैं यहां पर बोले है अगर लीपियर हो यह ज़ए लीपियर है चार से पुर्ण कट रही है और जन्वरी का मैणा है तो मैंनस एक करेंगे तो आजयेगा दू होता है मंंगलवार आपका अंसर हो गया मंगलवार चले एक सॉड़ कट करते हैं कि सेवें कटर विधी का सॉड़ कट देखिए तीन दो छे और छे बारा ठीक है बारा में साथ से काटे तो आ गया पांच यहां पे पांच बच गया सेश ठीक है और इस सोलम में साथ दूनी चोदर इसका सेश बचा दूर फिर देखिए पांच और दूर पांच साथ चारे ग्यारा होता है साथ चार बचा ठीक है चार दो छे हैं और चार दस दस को साथ से काटेंगे तो तीन बचेंगा यहां भी तीन हो जा रहा है इस तरीके से आप कोई भी दिन का कोई भी कलेंडर से किसी भी दिनांग का दिन निकाल सकते हैं तो दोस्तों अगर हमारा चैनल अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिएगा ज्यादा लो बीछिए 125 अवाफचा लोस्तों अच्छा आप जिन कीजिएगा का इस चैनल को जसे के कीजिए एक झाल